नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। इंदौर में गुरुवार को रंजीत हनुमान की प्रभात फेरी में हुए मर्डर के पहले का वीडियो सामने आया है। इसमें बजरंग दल का कार्यकर्ता हत्या से पहले आरोपियों को मारने के लिए उनके पीछे दौड़ता दिख रहा है। इसके बाद उसकी चाकू मारकर हत्या कर दी गई। आरोपी वारदात के बाद बेखौफ घूम रहे थे। एक आरोपी चौराहे पर खड़े होकर दोस्त से बात कर रहा था। पुलिस ने उसे वहीं से पकड़ लिया। दो आरोपियों को उनके घर से गिरफ्तार किया गया। तीनों नशे के आदी हैं। एक आरोपी का भाई ड्रग पैडलर है। प्रभात फेरी में बजरंग दल कार्यकर्ता शुभम रघुवंशी का मर्डर हो गया था। मामूली विवाद में चाकूबाजी हुई। चाकू शुभम के गले पर लगा, जो श्वास नली तक पहुंच गया। हत्या का वीडियो सामने आने के बाद इंदौर क्राइम ब्रांच और पुलिस ने प्रभात फेरी से ही संदिग्धों को उठाना शुरू किया। पुलिस ने 12 लोगों को नामजद आरोपी बनाया है। मुख्य आरोपी भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर थे। इनकी पहचान के बाद दबिश दी गई। मोहन खींची की गली से यश पिता जितेंद्र गोदा, रसीला का भट्टा भागीरथपुरा से युवराज पिता रामचंद्र यादव और कपिल यादव को पुलिस ने पकड़ लिया। पुलिस ने इस हत्याकांड में यश, युवराज और कपिल सहित अन्यों को आरोपी बनाया है। बाकी आरोपियों की भूमिका एफआईआर में अभी तक तय नहीं की गई है। प्रभात फेरी में बेर लगने को विवाद हुआ। शुभम और उसके दोस्तों ने यश, युवराज और कपिल को बुरी तरह पीटा। तीनों बचने के लिए महावर नगर की गली में भागे। शुभम दोस्तों के साथ पत्थर लेकर उनके पीछे भागा। मेन रोड तक आते आते शुभम सबसे आगे निकल गया। उसे अकेला पाकर यश, युवराज और कपिल ने पहले पीटा, फिर जेब से चाकू निकालकर गले में मार दिया। क्राइम ब्रांच को यहाँ दो फुटेज मिले। एक में आरोपी शुभम को घेराबंदी कर हमला कर रहे हैं। इससे पहले वाले सीसीटीवी फुटेज में शुभम हत्यारों के पीछे दौड़ रहा है। शुभम के दोस्तों को जानकारी मिलने के बाद क्राइम ब्रांच ने मोबाइल लोकेशन से आरोपियों की पहचान की। अन्नपूर्णा द्वारकापुरी थाने के स्क्वाड के जवान पहले जारी हुए वीडियो में दिख रहे आरोपियों को पकड़ रहे थे। तब नहीं पता था कि शुभम की हत्या किसने की। करीब छह से ज्यादा लोगों को थाने में बिठा दिया गया। इधर मुख्य आरोपी यश, युवराज और कपिल तीनों भागीरथपुरा इलाके में ही आराम से घूम रहे थे। क्राइम ब्रांच ने जब मुखबिर को कॉल किया तो युवराज दोस्तों से बात कर रहा था। लोकेशन मिलते ही क्राइम ब्रांच ने यश और युवराज को पकड़ लिया। उनसे सख्ती से पूछताछ की तो वह टूट गए। आरोपियों ने बताया कि वह साथियों के साथ पांच बाइक से प्रभात फेरी पहुंचे थे। हत्याकांड के बाद तीनों एक ही बाइक से भाग गए। उनको लगा पुलिस ने भीड़ में उन्हें नहीं पहचाना होगा। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।